Hello everyone, how is the जोश? Welcome to all on this channel. और आज कॉन्सेप्चुअल वीडियो सीरीज में मैं IAOR का सेकंड लेक्चर लेकर के आया हूं और इसमें हम चर्चा करेंगे about the advance level illustration. तो ऐसे स्टूडेंट्स जिन्होंने IAOR का फर्स्ट लेक्चर नहीं देखा है, मैं उन्हें रिकमेंड करूंगा कि एक बार उस लेक्चर को देखें अगर आपको IAOR के बारे में नहीं पता है कि ये IAOR क्या होता है। और अगर आप IAOR के बारे में जानते हैं लेकिन अगर आप एडवांस लेवल के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने चाहते हैं तो आज के लेक्चर को आप कंटिन्यू कर सकते हैं। तो चलिए part two IAOR। Last lecture में मैंने आप लोगों को एक क्वेश्चन लास्ट में दिया था और मैंने कहा था कि ये क्वेश्चन आपको खुद अटेम्प्ट करना है। ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क था। मुझे उम्मीद है कि आप में से कई सारे स्टूडेंट्स ने इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया होगा। क्वेश्चन क्या था मैं आपको रिपीट कर देता हूं। यहां पे एक डिस्क थी, डिस्क के सेंटर की स्पीड we not थी और ये डिस्क हॉरिजॉन्टल फिक्स सरफेस पर रोलिंग मोशन परफॉर्म कर रहा था। मतलब हम ये कह सकते हैं कि जो ओमेगा की वैल्यू है that is what V naught by R. Question के फर्स्ट पार्ट में हमसे पूछा था कि Location of ICOR क्या होगा। ICOR कौन सा पॉइंट होता है? वो पॉइंट जिसकी वेलोसिटी उस मोमेंट पर क्या होती है, जीरो होती है। मुझे लगता है यार ये क्वेश्चन तो आपने देखते ही क्लिक कर गया होगा, क्योंकि आपको समझ में आ रहा है यार ये बॉडी रोल कर रही है। क्या कर रही है? रोल। मुझे एक बात बताएगा, अगर ये बॉडी रोल कर रही है तो इस पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट की वेलोसिटी क्या होगी? जीरो, क्योंकि ये पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट जो है वो फिक्स सरफेस के कॉन्टेक्ट में है। तो डेफिनेटली यही पॉइंट जो है ना आपका वो क्या हो जाएगा, ICOR हो जाएगा भाई। मतलब इस मोमेंट पर फॉर द वेलोसिटी कैलकुलेशन मैं ये एज्यूम कर सकता हूं कि ये बॉडी उस एक्सिस के अबाउट जो पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट से पास हो रहा है और प्लेन के परपेंडिकुलर है, इस एक्सिस के अबाउट ये बॉडी क्या कर रही है, फिक्स एक्सिस रोटेशन कर रही है। मतलब इस इंस्टेंट पर हम ये मान सकते हैं लाइक this. Okay, चलिए अब आपसे अगला पार्ट क्या पूछा गया था, इन गिवन मार्क पॉइंट्स की वेलोसिटी। देखो यार ये तो मुझे पक्का पता होगा कि अगर आपने काइनेमेटिक्स ऑफ सीआरटीएम पढ़ी है ना तो ऐसा क्वेश्चन आप लोग ऑलरेडी सॉल्व कर चुके हैं जिसमें इन गिवन मार्क पॉइंट्स की आपको वेलोसिटी कैलकुलेट करनी होती थी। कैसे सॉल्व करते थे? ट्रांसलेशनल मोशन और due to the rotational motion, वो दो वेलोसिटी के कंपोनेंट आते थे और उनका वेक्टर एडिशन करते थे, याद है? लेकिन आज ICOR का कॉन्सेप्ट पढ़ने के बाद आपको उन गिवन मार्क पॉइंट्स की वेलोसिटी कैलकुलेट करने के लिए इतना ज्यादा झमेले करने की जरूरत नहीं है। एक बात बताना, अगर मुझे पॉइंट ए की वेलोसिटी फाइंड आउट करनी है, ये है आपका पॉइंट ऑफ What? ICOR. तो बताना इस पॉइंट से यहां का ये डिस्टेंस कितना हुआ, टू आर, यस और नो? तो हम यहां पर बेटे जल्दी से बताना, क्या इस पॉइंट की हम velocity directly omega into two R नहीं लिख सकते? ओमेगा की वैल्यू है we not by are, अगर उस वैल्यू को हम सब्सटीट्यूट कर दें V naught by R multiplied by two R, R से आर कैंसिल आउट, कितना आ गया टू we not. आपको अगर किसी भी पॉइंट की वेलोसिटी फाइंड आउट करनी है तो जस्ट उसका पॉइंट पी से डिस्टेंस फाइंड करना है। सिमिलरली अगर मैं पॉइंट we की वेलोसिटी पूछूं आपसे तो आप ये डिस्टेंस फाइंड आउट करेंगे। ये डिस्टेंस क्या होगा, देखिए बेटा ये आर है, ये डिस्टेंस कितना है आर। बेसिक ज्योमेट्री आपको समझ में आ रही होगी, राइट एंगल ट्रायंगल है, तो ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा रूट टू आर, यस और नो। ये आपका पोजीशन वेक्टर, वेलोसिटी का डायरेक्शन क्या होगा इसके परपेंडिकुलर, ये डिस्टेंस रूट टू आर है, तो हम ये कह सकते हैं कि इस पॉइंट की जो वेलोसिटी होगी this is omega into distance and distance is root two R, yes और नो। और ओमेगा की वैल्यू है we not by are, कितनी है we not by are, अगर उस वैल्यू को सब्सटीट्यूट कर दें तो ये वैल्यू आ जाती है root two times of V naught. कितना आसान हो चुका है, बस आपको डिस्टेंस फाइंड आउट करना है। मुझे उम्मीद है कि सी पॉइंट का भी आपको समझ में आ गया होगा, ये डिस्टेंस भी रूट टू आर, तो डेफिनेटली सी पॉइंट की वेलोसिटी इस मोमेंट पर ग्राउंड से देखने पर क्या दिखाई देगी, root two times of V naught. आप यहां पे डायरेक्शन भी एक ही स्टेटमेंट से कैलकुलेट कर पा रहे हैं, यस और नो। तो देखिए ये इन गिवन मार्क्ड पॉइंट्स की वेलोसिटी आ चुकी है। अब आता है next question, the location and number of points having a speed V naught as centre. आपसे पूछा जा रहा है कि इस डिस्क पर ऐसे कितने सारे पॉइंट्स हैं जिनका स्पीड वही होगा जो सेंटर का स्पीड है। बताइए how many number of points, कितने लोगों का आंसर टू आ रहा है, टू या थ्री, क्या आ रहा है बताइए। Answer will be infinite. ऐसे यहां पे इनफाइनाइट नंबर ऑफ पॉइंट्स होंगे जिनकी स्पीड वही होगी जो सेंटर की स्पीड है। जरा देखिएगा, मैं यहां पर दोबारा से डायग्राम ड्रॉ कर रहा हूं। ये रहा आपका सेंटर, सेंटर यहां से ICOR से कितनी दूरी पर है बेटा, आर दूरी पर, यस और नो। इसकी स्पीड कितनी थी, we not. हम ये मान सकते हैं ना इस पॉइंट पे बॉडी इस एक्सिस के अबाउट रोटेट कर रहा है, तो हर वो पॉइंट जो आर डिस्टेंस पर होगा उस हर पॉइंट की स्पीड we not ही तो होगी। तो अगर मैं यहां पर इसे सेंटर मानते हुए आर रेडियस का यहां पर आर्क ड्रॉ कर दूं लाइक this, देखना ध्यान से क्या किया, ये रहा सेंटर और आर रेडियस का ये मैंने एक आर्क ड्रॉ कर दिया। क्या इस आर्क पे लाई करने वाले सभी पॉइंट यहां से सेम डिस्टेंस पर हैं या नहीं है, यस और नो। अगर ये सारे पॉइंट सेम डिस्टेंस पर हैं बेटा तो सभी पॉइंट की स्पीड वही होगी जो किसकी स्पीड है, सेंटर की स्पीड है। और सोचिए डिस्क है, सोचिए डिस्क है तो डिस्क पे ऐसे कितने पॉइंट्स मिलेंगे? दो पॉइंट नहीं, there will be a infinite number of points, yes और नो। लेकिन अगर ये रिंग होता ना, तो रिंग में तो आपको पता है कि जो भी मटेरियल प्रेजेंट है वो सारा का सारा कहां प्रेजेंट होता? पेरीफेरी पर। तो रिंग के केस में ऐसे सिर्फ आपको दो ही पॉइंट मिलते हैं ऑन द पेरीफेरी, एक ये वाला पॉइंट और एक ये वाला पॉइंट। लेकिन आपको समझ में आ रहा है कि ये डिस्क है और डिस्क में जो मसाला है, मतलब जो मटेरियल है, वो मटेरियल यहां पर पूरे सरफेस पर डिस्ट्रीब्यूटेड है। तो यहां पर ये समझ जाइए इनफाइनाइट नंबर ऑफ पॉइंट्स होंगे, यस और नो। अब देखिएगा यहां से काफी सारी चीजें हमें समझ में आ रही हैं। एक बात बताना, ये जो आपने आर्क ड्रॉ किया है, इस आर्क के नीचे लाई करने वाले क्या सारे पॉइंट का डिस्टेंस are से कम है? तो इसका मतलब हम यहां पर यह कह सकते हैं, अगर मैं इस रीजन को सेडेड करूं, इस रीजन को सेडेड करूं, ये ये जो ब्लू रीजन आपको दिखाई दे रहा है ना, इस ब्लू रीजन के अंदर अगर कोई भी पॉइंट प्रेजेंट है तो गारंटी है कि उसकी स्पीड जो है वो we not से कम होगी, यस और नो। और इसके ऊपर ये जो आपको ब्लैंक स्पेस दिखाई दे रहा है, इसमें अगर कोई भी पॉइंट है तो बताओ यहां से जो डिस्टेंस होगा वो क्या रेडियस से ज्यादा होगा या नहीं होगा? मतलब मैं यहां पे कह सकता हूं ये वाला पूरा जोन, इस जोन में जो भी पॉइंट्स लाई करेंगे उनकी स्पीड we not से ज्यादा होगी, यस और नो। तो अगर मान लीजिए आपसे यहां पर ये क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि नंबर ऑफ पॉइंट्स जिनकी स्पीड सेंटर ऑफ मास की स्पीड से ज्यादा है और नंबर ऑफ पॉइंट्स जिनकी स्पीड सेंटर ऑफ मास की स्पीड से कम है, इसका रेशियो निकालिए। बताइए रेशियो जो है वो ग्रेटर देन वन आएगा या लेस देन वन आएगा? अगर आपको ICOR का कॉन्सेप्ट समझ में आ गया है तो आपको समझ में आ रहा होगा ये वाला एरिया ज्यादा है। ये देखिए, इसको मैं अलग कलर से शेडेड कर देता हूं, कौन सा कलर चूज करें, चलिए ग्रीन कर लेते हैं, ठीक। हम्म, ये देखिए, अरे भाई, हम्म, ये देखिए, ये वाला एरिया ज्यादा है, तो डेफिनेटली वो पॉइंट जिनकी स्पीड सेंटर ऑफ मास से ज्यादा होगी वो नंबर ऑफ पॉइंट्स ज्यादा पाए जाएंगे। क्या मेरी बात से आप लोग सहमत हैं? ये सारी चीजें आप इसीलिए कमेंट कर पा रहे हैं क्योंकि आपको ICOR का कॉन्सेप्ट पता है। चलिए नेक्स्ट पार्ट पे आते हैं। Location of a point having a speed in horizontal direction. यहां पर ऐसे कितने पॉइंट्स होंगे जिनकी स्पीड हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में होगी, बताइए। How many number of points are there? Again मैं आपको बता दूं कि इस बार भी आपका आंसर इनफाइनाइट ही आएगा। अगर आपको लग रहा है कि यहां पर सिर्फ एक या दो ही पॉइंट्स होंगे, नहीं, there will be infinite number of point. जरा देखिएगा, काफी इंटरेस्टिंग है ये।
देखिएगा हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में अगर वेलोसिटी है तो उसका जो पोजीशन वेक्टर होगा वो वर्टिकल होगा, क्योंकि आपको पता है वेलोसिटी वेक्टर और position vector with respect to ICOR एक दूसरे के परपेंडिकुलर होंगे, यस और नो, क्योंकि बॉडी क्या कर रही है, फिक्स एक्सिस रोटेशन। तो देखिएगा इस वाले पॉइंट की स्पीड अभी तुमने निकाली थी टू we not. मैं यहां पर कह सकता हूं इस लाइन पर लाई करने वाले सभी पॉइंट्स की स्पीड हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में होगी। जैसे जैसे आप ICOR से ऊपर मूव करते जाएंगे स्पीड बढ़ती चली जाएगी। इस वाले पॉइंट की स्पीड टू we not होगी, सेंटर वाले पॉइंट की स्पीड we not होगी और ये स्पीड लीनियरली डिक्रीज कर रही होगी। मतलब हम ये कह सकते हैं ये वाले पॉइंट्स की स्पीड we not से ज्यादा, नीचे वाले पॉइंट्स की स्पीड we not से कम, लेकिन इस वर्टिकल लाइन पर लाई करने वाले सभी पॉइंट्स की वेलोसिटी हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में है। आपको एक और बात समझ आ रही होगी, वो पॉइंट जो ICOR से सबसे ज्यादा दूर है उसकी स्पीड सबसे ज्यादा होगी। तो बताना यहां से सबसे ज्यादा दूर कौन सा पॉइंट है, यही मुझे दिखाई दे रहा है। तो इस डिस्क पे सबसे ज्यादा वेलोसिटी इसी पॉइंट की होगी। मतलब हम यहां पर यह कह सकते हैं अगर आप किसी भी पॉइंट की वेलोसिटी निकालते हैं इस डिस्क पर तो उसकी रेंज टू we not से जीरो के बीच में आएगी। टू we not वाला एक ही पॉइंट मिलेगा और जीरो वाला एक ही पॉइंट होगा, लेकिन इसके अलावा किसी पर्टिकुलर वेलोसिटी जो इस रेंज में लाई कर रही है ऐसे कितने नंबर ऑफ पॉइंट्स पाए जाएंगे, ऐसे आपको मिलेंगे इनफाइनाइट नंबर ऑफ पॉइंट्स। समझ में आया? सोचिए कि ICOR के बाद वेलोसिटी एनालिसिस करना आपके लिए कितना आसान हो गया है। आपको किसी भी गिवन पार्टिकल की वेलोसिटी का डायरेक्शन फाइंड आउट करना कितना आसान हो चुका है। अगर मान लीजिए आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाता कि बताइए पेरीफेरी पे वो पॉइंट कौन सा है जिसकी स्पीड वही होगी जो सेंटर ऑफ मास की स्पीड होगी, क्या फाइंड आउट कर पाते? बहुत ही आसान है, ज्योमेट्री। आप खुद सोचिए ये डिस्टेंस कितना है आर, ये डिस्टेंस कितना है आर ही तो होगा, और ये भी कितना है आर। ये एक इक्विलेटरल ट्रायंगल बन गया, यस और नो। अगर एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है तो ये एंगल कितना हो गया 60 डिग्री। आगे की मैथ्स मुझे बताने की जरूरत नहीं है। अगर मान लीजिए मैं इसको ओरिजिन कंसीडर करता हूं और ये आपको आर दिया हुआ है, ये एंगल आपको 60 डिग्री दिया हुआ है, क्या आप इन गिवन पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट्स फाइंड आउट कर पाएंगे? तो आपके लिए कोऑर्डिनेट्स फाइंड आउट करना भी रिलेटिवली क्या हो चुका है, आसान हो चुका है। I hope कि ये बात आपको समझ में आई होगी। चलिए now move to the next question. बढ़िया क्वेश्चन है, I will explain it. Question read करिए फटाफट क्या है भाई। आज आपको भी एफर्ट्स मारने हैं। आज की क्लास में हमें क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि जब तक हम क्वेश्चंस की प्रैक्टिस नहीं करेंगे ना तब तक हमारे अंदर कॉन्फिडेंस जो है ना वो बूस्टअप नहीं होगा। इसलिए क्वेश्चंस करने हैं भाई, पेन चलाइए फटाफट, बोलिए क्या है। देयर इज अ रॉड, एक रॉड है जिसका मास एम है, लेंथ एल है। क्लियर है क्वेश्चन? और ये रॉड एक स्मूथ सरफेस पर रखा हुआ है, मतलब ये जो सरफेस है ना ये स्मूथ है और रॉड इस वर्टिकल पोजीशन में है।
हमने क्या किया, रॉड को बस स्लाइटली थोड़ा सा पुश कर दिया। जैसे हमने रॉड को पुश किया तो रॉड इस तरीके से फॉल होना स्टार्ट हो जाएगा। तो पहले तो ये क्वेश्चन सेंटर ऑफ मास का है। एक बात बताइए, इस गिवन रॉड पर हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में फोर्स क्या है? जीरो मानते। इनिशियली सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी एक्स डायरेक्शन में क्या थी? जीरो। तो पता है क्या होगा, जब ये रॉड फॉल करना स्टार्ट करेगा ना, तो सेंटर ऑफ मास हमेशा इसी वर्टिकल लाइन पे मूव करेगा। क्या ये बात आपको डाइजेस्ट हो रही है? मैंने क्या बोला सुनिएगा ध्यान से। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल कुछ समय बाद ये रॉड इस तरीके से हो गया, कुछ देर बाद ये ओरिएंटेशन चेंज होता चला जाएगा, लेकिन ये सेंटर ऑफ मास जो है ना वो हमेशा इसी लाइन पर रहेगा। और हम ये कह सकते हैं कि सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी सिर्फ वाई डायरेक्शन में रहेगी। कौन एक्सप्लेन करेगा ऐसा क्यों होगा? क्योंकि यहां पर कोई भी एक्सटर्नल फोर्स एक्स एक्सिस के अलोंग नहीं है, एक्सटर्नल फोर्सेस सिर्फ और सिर्फ वाई एक्सिस के अलोंग है। तो सेंटर ऑफ मास का डिस्प्लेसमेंट सिर्फ वाई डायरेक्शन में होगा, और जब ये रॉड इस तरीके से स्लिप कर रहा होगा तो सेंटर ऑफ मास हमेशा ऐसे मूव कर रहा होगा। पहले तो ये बात समझ में आनी चाहिए। क्या ये बात समझ आ गई है? अब देखिए, जब ये रॉड हॉरिजॉन्टल के साथ थीटा एंगल बना रहा है किसी जनरल टाइम टी पर, आपसे फर्स्ट पार्ट में पूछा है कि उस मोमेंट पर आपको बताना है what will be the angular speed of a rod. मतलब उस मोमेंट पर हमें इस रॉड का ओमेगा कैलकुलेट करना है, फर्स्ट पार्ट। सेकंड पार्ट आपसे क्या पूछा गया है, क्वेश्चन देखिए, trajectory of a particle in rod at a distance r from the bottom end. यहां से कोई भी पॉइंट अगर हम आर डिस्टेंस पे लेते हैं तो उसकी ट्रेजेक्टरी क्या होगी। चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन को सॉल्व करना। IAOR के कॉन्सेप्ट से बहुत जल्दी हो जाएगा। देखिएगा, एक बात बताएगा मुझे, सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी डाउनवर्ड डायरेक्शन में होगी। रॉड का वो पॉइंट जो इस हॉरिजॉन्टल सरफेस के कांटेक्ट में है, रॉड का वो पॉइंट जो हॉरिजॉन्टल सरफेस के कांटेक्ट में है, इसकी वेलोसिटी अलोंग द सरफेस होगी, यस और नो। अब आप सोचिए कि एक रॉड पर आपको दो पॉइंट के वेलोसिटी का डायरेक्शन पता है, तो क्या आप Location of ICOR कैलकुलेट कर पाएंगे? कैसे कैलकुलेट करेंगे? वेलोसिटी के परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करनी होगी। अगर मैं इसके परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करूं तो इस तरीके से, और इसके परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करूं तो इस तरीके से। मतलब ये वो पॉइंट होगा जिसके अबाउट इस मोमेंट पर मैं ये मान सकता हूं कि बॉडी क्या कर रही है, रोटेट कर रही है। अरे समझ में आया कि नहीं? दोबारा रिपीट कर रहा हूं। इस पॉइंट की वेलोसिटी इधर, मैंने परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करी, इस पॉइंट की वेलोसिटी नीचे, मैंने परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करी। जहां पर ये दोनों लाइन इंटरसेक्ट करेंगी, क्या वो आपका ICOR होगा? क्वेश्चन खत्म हो चुका है अब आपके लिए। सोचिए लेंथ कितनी है, ये लेंथ है एल बाई टू, क्योंकि ये सेंटर ऑफ मास है तो ये लेंथ एल बाई टू, तो ये डिस्टेंस कितना हो गया बेटा, L by two cos theta, और ये डिस्टेंस आपका कितना हो गया, L by two sine theta. अब क्या करना चाहिए, ओमेगा निकालना है, सोचिए। We can use a work energy theorem. इस पूरे सिस्टम पर सिर्फ और सिर्फ ग्रेविटी का वर्क हुआ है, या हम ये कह सकते हैं कि जो ग्रेविटी ने वर्क किया है ना, वही इसकी काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हुआ है। तो आप यहां पर वर्क एनर्जी थ्योरम लगा सकते हैं। The work done by gravity is equal to the change in kinetic energy. Gravity का वर्क कितना हुआ? पहले सेंटर ऑफ मास कितने दूरी पे था? L by two. अभी कहां पर है? L by two sine theta. Vertical direction में डिस्प्लेसमेंट जल्दी से कैलकुलेट करिए, क्या लिखेंगे? M G into L by two into one minus sine theta. Yes और no? This is the work done by gravity. Clear है? बराबर चेंज इन काइनेटिक एनर्जी। ओहो हो, काइनेटिक एनर्जी कैसे लिखेंगे भाई? ये तो बड़ा टफ टास्क है, क्योंकि ये रॉड जो है वो तो आज सीआरटीएम कर रहा है, क्योंकि सेंटर ऑफ मास भी मूव कर रहा है और रॉड इस तरीके से रोटेट कर रहा है। याद करिए मैंने आपको एक तरीका बताया था, इस मोमेंट पर अगर ये इस एक्सिस के अबाउट रोटेट कर रहा है तो मैं इसकी काइनेटिक एनर्जी लिख सकता हूं half I about the axis of rotation. वो कैसे लिखेंगे आप बताइए? क्या सेंटर ऑफ मास के अबाउट आपको मोमेंट ऑफ इनर्शिया पता है? देखिएगा ध्यान से, half I about the ICOR ICOM M L square by twelve plus what is this distance, centre of mass का डिस्टेंस कितना है? L by two cos theta, parallel axis theorem, M into L by two cos theta का whole square. Yes और no? This is the work done by gravity and now multiplied by omega square. ये है किसी भी एक मोमेंट पर kinetic energy. And what about the initial kinetic energy? This is zero. आपके सामने ये इक्वेशन बन के तैयार होगी। अब तो आपको समझ में आ रहा होगा कि सिंपली आपको कैलकुलेशन करनी है। यहाँ पर ये टू से two cancel out, M M factor cancel out हो जाएगा और सिमिलरली इसी तरीके से ये एल वाला फैक्टर कैंसिल आउट हो जाएगा। तो देखिए सिंप्लीफाई करके यहाँ पे एक्सप्रेशन क्या बन रहा है, g into one minus sine theta is equal to one by twelve plus cos square theta by four into omega square. Clear है? तो यहाँ से बेटा ये हो जाएगा twelve g into one minus sine theta. Calculation साथ साथ आप लोग भी करिए, divided by twelve one plus three cos square theta into omega square. हाँ सॉरी, ट्वेल्व तो यहाँ से इधर आ चुका है तो इसको हटा देते हैं यहाँ से। क्लियर है बात? तो यहाँ से बेटा मेरे को लगता है कि ओमेगा की वैल्यू आ चुकी है। ओमेगा की वैल्यू क्या आ जाएगी? The square root of twelve g, एक एल वाला टर्म और रह गया यहाँ पर, तो ये एल भी आएगा यहाँ पर, तो twelve g by L into one minus sine theta divided by one plus three cos square theta. This will be the omega.
The square root of twelve g by L, yes और no, one minus sine theta, और डिनोमिनेटर में क्या आ गया, one plus three cos square theta. तो ये आ गया है आपके पास ओमेगा। समझ में आया? कैसा लगा क्वेश्चन? अभी एक और पार्ट बाकी है, काफी इंटरेस्टिंग पार्ट है। सेम प्रोफाइल का क्वेश्चन जेईई Advanced में पूछा जा चुका है। आपसे पूछा जा रहा है कि इस रॉड पर अगर मैं कोई पॉइंट कंसिडर करता हूं तो उसकी ट्रेजेक्टरी कैसी होगी। Let's see, देखते हैं। मान लीजिए ये वाला जो पॉइंट है ना, इसको अपन ने ओरिजिन कंसिडर कर लिया। क्या कंसिडर किया? ओरिजिन। हमें यहाँ पे किसी गिवन पॉइंट की ट्रेजेक्टरी फाइंड आउट करनी है। मान लीजिए वो पॉइंट यहां से आर डिस्टेंस की दूरी पर है। कितनी दूरी पर है? आर डिस्टेंस की दूरी पर। अब मैं अगर आपसे पूछूं कि अगर ये ओरिजिन है तो उस गिवन पॉइंट का कोऑर्डिनेट बताइए, तो आप देख पा रहे होंगे कि उसका वाई कोऑर्डिनेट आप क्या लिखेंगे, सिंपली आर साइन थीटा। क्या ये बात समझ आ रही है? ये डिस्टेंस आर, तो वाई कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा, आर साइन थीटा। और अगर आप एक्स कोऑर्डिनेट लिखना चाह रहे हैं तो देखिए एक्स कोऑर्डिनेट के लिए आपको ये वाला डिस्टेंस चाहिए, यस और नो। तो बेटा ये वाला डिस्टेंस है आर कॉस थीटा और टोटल डिस्टेंस है L by two cos theta. बताइए जल्दी से एक्स कोऑर्डिनेट आप क्या लिखने वाले? एक्स कोऑर्डिनेट आपका होगा माइनस बाहर, अंदर आएगा L by two cos theta, yes और no, minus R cos theta. Check करिए माइनस क्यों लगाया, क्या ये बात समझ आ रही है? क्योंकि मैंने जो पॉइंट है वो ओरिजिन के लेफ्ट हैंड साइड में कंसिडर किया है। तो मैंने कहा कि इसका जो एक्स कोऑर्डिनेट है, इसका जो एक्स कोऑर्डिनेट है that will be the L by two cos theta minus R cos theta. यहां से कॉस थीटा को अगर कॉमन लेते हैं तो ये बनेगा minus L by two minus R multiplied by cos theta. तो यहां से आपके पास ये वाई कोऑर्डिनेट और ये एक्स कोऑर्डिनेट आ गए। जरा देखिएगा आगे मैं क्या करने वाला हूं, थोड़ा सा स्क्रीन को शिफ्ट कर लेते हैं। यस, यहां पर पहली वाली इक्वेशन से मैं यहां पर लिख सकता हूं कि जो sine square theta plus cos square theta की वैल्यू वन होगी। फर्स्ट इक्वेशन से बताइए साइन स्क्वायर थीटा की वैल्यू क्या आएगी। This will be the y square upon R square plus cos square theta, cos square theta की वैल्यू बताइए क्या लिखेंगे आप, x square divided by L by two minus R का square is equal to one. शायद ये आपको काफी फैमिलियर इक्वेशन लग रही होगी, अगर मैथ्स आप पढ़ते हैं तो शायद आपने ऐसी स्टैंडर्ड इक्वेशन देखी होगी। किसकी इक्वेशन है? This is a equation of ellipse. मतलब इस रॉड पर जो पॉइंट्स लाई कर रहे हैं ना, वो पॉइंट्स एलिप्टिकल मोशन कर रहे हैं। लेकिन पता है एक ऐसा पॉइंट भी होगा जो सर्कल में घूम रहा होगा। बताइए वो कौन सा पॉइंट होगा? सर्कल में घूमने के लिए एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर का कोफिशिएंट सेम होना चाहिए। यहां पे आप ऑब्जर्व करिए एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है L by two minus R और वाई स्क्वायर का कोफिशिएंट आपको दिखाई दे रहा है आर स्क्वायर। तो मैं ये कह सकता हूं वो पॉइंट जो सर्कल में घूम रहा होगा, ऐसा एक बार क्वेश्चन पूछा गया है, काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है कि इस रॉड पे वो कौन सा पॉइंट होगा जिसकी ट्रेजेक्टरी ग्राउंड फ्रेम में सर्कुलर होगी। तो मैं यहां पर ये कह सकता हूं वो, वो पॉइंट होगा जिसके लिए आर की वैल्यू किसके बराबर होगी बेटा, L by two minus R. Yes और नो। तो यहां पर देखिएगा आर की वैल्यू आप यहां से कैलकुलेट करते हैं तो आर की वैल्यू आपके पास आ जाएगी कितनी, एल बाई फोर।
मतलब हम यहां पर कह सकते हैं कि इस रॉड पर वो पॉइंट जो बॉटम एज से एल बाय फोर दूरी पर है उसकी ट्रेजेक्टरी सर्कुलर होगी, और उसके अलावा इस रॉड पे लाई करने वाले सभी के सभी पॉइंट्स कैसा मोशन परफॉर्म कर रहे होंगे, इलिप्टिकल मोशन परफॉर्म कर रहे होंगे। आई होप कि आपको ये क्वेश्चन अच्छा लगा होगा, यू आर एंजॉइंग इट। चलिए आगे बढ़ते हैं और भी शानदार क्वेश्चंस देखते हैं और देखते हैं कि उन क्वेश्चंस को हम IOR के कॉन्सेप्ट से किस तरीके से अप्रोच कर सकते हैं। मैं आपको बता दूं कि इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के और भी ऑल्टरनेटिव मेथड्स हो सकते हैं, लेकिन वो मेथड इस मेथड के कंपैरिजन में क्वाइट लेंदी होते हैं। आप सोचिए आपको वो पॉइंट मिल गया जिस पॉइंट के अबाउट ये रॉड आपको फिक्स एक्सिस रोटेशन करता हुआ दिखाई दे रहा है, तो अब आपके लिए कितना आसान टास्क हो चुका है। सपोज आपसे अगर इस पॉइंट की वेलोसिटी पूछी जाती तो वो भी आप कैलकुलेट कर सकते थे। किस तरीके से, आपको पता है डिस्टेंस कितना L by two sine theta, और ओमेगा का अगर मल्टीप्लाई कर देते क्या आपको इस बॉटम एज के जो पॉइंट है क्या इसकी वेलोसिटी मिल जाती? ऑफ कोर्स, यस और नो, क्लियर है? चलिए now move to the next question. बड़े शानदार, ये देखिए किसी एक मोमेंट पर डिस्क पर प्रेजेंट यहां पे हमें दो पॉइंट्स की वेलोसिटी पता है। एक ये पॉइंट है जिसकी वेलोसिटी इस समय वाई डायरेक्शन में वी नॉट है, और दूसरा पॉइंट है ये जिसकी वेलोसिटी टू वी नॉट है, और ये वर्टिकल लाइन के साथ एंगल 53 बना रहा है। आपसे पूछा जा रहा है velocity of centre of a disc. Again IOR का कॉन्सेप्ट हम यूज कर सकते हैं। हमें यहाँ पे डिस्क पर दो पॉइंट्स की वेलोसिटी पता है। अगर मैं आपसे पूछूं कि Location of IOR क्या होगा, आप कैसे फाइंड आउट करेंगे? मुझे अगर वेलोसिटी पता है, मैं वेलोसिटी के परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करूंगा, और जो दो लाइन ड्रॉ करूंगा वो जिस पॉइंट पर इंटरसेक्ट करेगा क्या वो IOR होगा? Is it clear? तो जल्दी से बताइए what will be the location of IAOR, क्योंकि अगर आपको IOR पता चल गया तो उसके बाद वेलोसिटी एनालिसिस करना आपके लिए बहुत ही आसान टास्क होने वाला है। देखिएगा ध्यान से, इस पॉइंट की वेलोसिटी ऊपर, इसके परपेंडिकुलर लाइन ये, इसकी वेलोसिटी इधर, इसके परपेंडिकुलर लाइन ये। क्या मैं ये कह सकता हूं this will be the point of IAOR? हम इस मोमेंट पे मान सकते हैं ये बॉडी इस एक्सिस के अबाउट ओमेगा से घूम रहा है। तो देखिए बेसिक ज्योमेट्री है, ये एंगल 53, दिस इज 90, ये एंगल हो गया आपका 37, ये angle will be 53 degree, yes और नो? ये डिस्टेंस बेटा एक्स और ये डिस्टेंस कितना है आर। तो बताइए IOR जो है वो सेंटर से कितनी दूरी पे आ रहा है? एक्स दूरी पे आ रहा है। तो इस ट्रायंगल को ऑब्जर्व करिए, इस ट्रायंगल में मैं यहां पर लिख सकता हूं 1053 is equal to R divided by X। तो यहां से हमारे पास x की वैल्यू आएगी r डिवाइडेड बाय 1053।
और टेन फिफ्टी थ्री की वैल्यू पुट करें तो ये हो जाएगा आपका थ्री आर बाई फोर। हमसे velocity of a centre of disc और एंगुलर स्पीड पूछा जा रहा है, कैसे कैलकुलेट करें। आप सोचिए, क्या आपको इस पॉइंट की वेलोसिटी पता है? ये डिस्टेंस आप कैलकुलेट कर चुके हैं तो आपको ये डिस्टेंस भी पता चल गया ना। ये डिस्टेंस कितना होगा, आर माइनस एक्स, तो R minus three R by four, yes और नो। तो बेटा ये वैल्यू आपके सामने आ जाएगी कितनी, आर बाई फोर। इस पॉइंट की वेलोसिटी हमें वी नॉट गिवन है, तो मैं यहां पे लिख सकता हूं V naught is equal to omega into this distance, और ये डिस्टेंस कितना है बेटा, आर बाई फोर। तो बताइए आपके पास ओमेगा आ चुका है four V naught divided by R, yes और no. This is the omega. अब आप सोचिए ओमेगा पता है, Location of IAOR पता है, अब आप किसी भी गिवन पॉइंट की वेलोसिटी फाइंड आउट कर सकते हैं। बस आपको क्या चाहिए, IAOR से डिस्टेंस चाहिए, और वो हम कैलकुलेट कर चुके हैं। जरा देखिएगा ध्यान से, point C is a centre, centre का डिस्टेंस कितना था, थ्री आर बाई फोर। जल्दी से बताइए, फर्स्ट पार्ट हमारा आंसर आने वाला है। पॉइंट सी की वेलोसिटी हम क्या लिखेंगे, omega multiplied by this distance, और बेटा ये डिस्टेंस कितना है, थ्री आर बाई फोर। आर से आर कैंसिल आउट, तो ये वैल्यू हमारे सामने आती है थ्री वी नॉट। तो देखिए कि IAOR का कॉन्सेप्ट सीखने के बाद एक बॉडी जो एक जनरल प्लेन मोशन कर रही है उस पर प्रेजेंट किसी भी गिवन पॉइंट की वेलोसिटी कैलकुलेट कर पाना आपके लिए कितना आसान टास्क हो चुका है। अगर आपको IAOR का कॉन्सेप्ट नहीं पता होता तो डेफिनेटली हम सॉल्व तो कर सकते थे, लेकिन उसके बाद हमारे लिए जो मैथमेटिकल कैलकुलेशंस होती वो क्या हो जाती, क्वाइट लेंदी हो जाती। तो चलिए यहीं पे आज के वीडियो को स्टॉप करते हैं। आई होप कि आज का लेक्चर आपको अच्छा लगा होगा। और भी इसी तरीके के काफ़ी सारे कॉन्सेप्चुअल वीडियोस और इरोडो के सॉल्यूशंस जो हैं वो इस चैनल पर रेगुलर बेसिस पर अपलोड किए जा रहे हैं। आप एक बार जाकर के प्लेलिस्ट जरूर चेक करिएगा। Okay, thank you so much.